हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कशन करेंगे फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन को लेके। तो बहुत दिन बाद ब्रोकिंग हाउस से इस कंपनी को लेके एक टारगेट निकल के आया है, वो है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। आप अगर न्यूज़ में जाओगे तो देखोगे यहाँ पे जो आईसीआईसीआई सिक्योरिटी है उन्होंने टारगेट दिया है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का एंड ये भी डिक्लेयर कर दिया है नेक्स्ट वीक तक ये टारगेट अचीव होने वाला है। तो आज हम लोग इस वीडियो में मेनली देखेंगे कितना प्रोबेबिलिटी है टारगेट अचीव होने का, इसके पीछे रीज़न क्या है। देखो, एक ब्रोकिंग हाउस तभी टारगेट देता है जब कंपनी का कुछ गुड न्यूज़ हो या फिर पॉजिटिव रिजल्ट हो तभी देता है, या फिर कुछ टेक्निकली पॉजिटिव हो तभी देता है। अगर फाइनेंशियल देखोगे तो कंपनी का क्वार्टर रिजल्ट अच्छा नहीं गया है एंड ईयर ऑन ईयर भी रिजल्ट देखोगे तो बहुत अच्छा नहीं है। अगर लास्ट वन ईयर में देखोगे तो यहाँ पे माइनस फोर्टी टू परसेंट रिटर्न दिया है। तो मेनली हो सकता है कंपनी टेक्निकली अभी पॉजिटिव पोजीशन में है, इसलिए टारगेट दिया है। तो इसलिए आज कंपनी का चार्ट लेके डिस्कशन करेंगे एंड जानने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट वीक तक क्या हम लोग का ये टारगेट अचीव हो सकता है, क्या प्रोबेबिलिटी, कितना प्रोबेबिलिटी है। तो लेट्स स्टार्ट. तो यहाँ पे मैं कंपनी का चार्ट के ऊपर आ गया हूँ और यहाँ पे जो टाइम फ्रेम यूज़ किया गया है वो है वन डे का। दैट मीन्स एक एक जो कैंडल आपको दिख रहा है वो आपका वन डे का है। तो सिंपली देखा जाए तो बहुत दिन से एक ट्रेंड लाइन के अंदर घूमता हुआ हम लोग को दिख रहा था, बट अभी इसको एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया है वो एक अच्छा खासा वॉल्यूम से। मैं अगर यहाँ पे जूम कर देता हूँ, अब देखो एक बहुत ही अच्छा खासा एक ब्रेकआउट दिया है एक लंबे कैंडल के साथ एंड यहाँ पे अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ, ठीक है। एंड प्लस यहाँ पे जो ई एम ए है वन हंड्रेड का मूविंग एवरेज ई एम ए, यहाँ पे देखो जो रेड जो लाइन है ये आपका वन हंड्रेड का ई एम ए, उसमें भी एक अच्छा खासा सपोर्टिंग लेते हुए दिख रहा है। तो वन डे का चार्ट में तो प्रोबेबिलिटी है नेक्स्ट वीक तक आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने जो टारगेट दिया है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का, यहाँ तक शेयर इजीली आने का चांसेस है वन वीक तक। अगर वन आवर का टाइम फ्रेम में देखो तो यहाँ पे देखो सेम अच्छा खासा एक वॉल्यूम दिख रहा है, प्लस अच्छा खासा एक यहाँ पे ब्रेकआउट दिख रहा है, प्लस यहाँ पे देखो रिटेस्ट के बाद यहाँ पे फिर ऊपर गया है। यहाँ पे देखो एक ऊपर गया था बट यहाँ पे रिटेस्ट करने नीचे है फिर ऊपर गया है। तो अच्छा खासा एक पॉजिटिव दिख रहा है। नेक्स्ट वीक तक हम लोग का प्रोबेबिलिटी है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव तक जो आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने जो टारगेट दिया है वो अचीव हो सकता है।